आज जो मैं आपके साथ टिप्स शेयर करने जा रही हूँ, ना तो आपने कभी देखे होंगे YouTube पर और ना ही सुने होंगे और ना ही किसी ने आपको बताए होंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, vardan pakwan लेके आया है आपके लिए ऐसे यूज़फुल टिप्स एंड ट्रिक्स जो आपको काफ़ी पसंद आएंगे। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, पसंद आए तो लाइक कमेंट के साथ दोस्तों में शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। Hello everyone, welcome back to my channel Vardan Pakwan और मैं हूं प्रतिभा। तो चलिए शुरू करते हैं। अक्सर कई सारे काम करने के लिए इस तरह के ट्रांसपेरेंट ग्लव्स हमारे घर पे आते रहते हैं और हम उन्हें क्या करते हैं, यूज़ करने के बाद फेंक देते हैं। लेकिन इसके बहुत सारे यूज़ और भी कर सकते हैं हम। तो चलिए मैं बताती हूँ इन्हें फेंकने से पहले आप इसका किस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं। कई बार हमारे पास कुछ ऐसी चूड़ियाँ होती हैं जो कुछ दिनों के बाद छोटी हो जाती हैं और हम इन्हें यूज़ करना छोड़ देते हैं। तो अगर आपके पास भी ऐसी छोटी चूड़ियाँ हैं तो उन्हें यूज़ करना मत छोड़िए, बल्कि आप इनको यूज़ कर सकते हैं, वो भी किस तरह से, चलिए मैं बताती हूँ। तो इस तरह के जो ग्लव्स अगर आपके घर में हो तो कभी भी उन्हें फेंकिएगा नहीं, उन्हें उठाकर संभाल के रख लीजिए। तो देखिए ये पहला यूज़ मैं इसका आपको करके दिखा रही हूँ। तो इसको इस तरह से हमें पहन लेना है और इसके बाद आपकी जो भी छोटी चूड़ियाँ हैं बहुत ही इजीली आप पहन सकते हैं। यकीन मानिए इतनी आसानी से सर सर करके ये निकल जाती है ना, ये देखिए, और इतनी ही आराम से आप इसको वापस निकाल भी सकते हैं। तो ये देखिए मेरी सारी चूड़ियाँ यहाँ पे बहुत ही आराम से निकल गई हैं। I hope ये जो ट्रिक है ना आपको पसंद आई हो। तो देखिए कहीं हम सफ़र में जाते हैं तो हम अपने ये ब्रश तो साथ ले ही जाते हैं, क्योंकि इससे हमें अपने दांतों की सफाई करनी होती है। तो इन्हें रखने के लिए कैप आते हैं, आप ये ले लीजिए, या फिर इस तरह के जो बॉक्स हैं ये मार्केट में आपको मिल जाएंगे, ये भी बहुत ही अच्छे रहते हैं। पर इसके लिए ना आपको मार्केट में इसको जाके ढूंढना पड़ेगा, साथ ही आपको पैसा खर्ची भी करने पड़ेंगे। कई बार हम बाहर जाते होते हैं, अगर फैमिली के साथ हो या दो चार लोग और हों, तो क्या करते हैं हम इकट्ठा इस तरह से बैग में ब्रश डाल देते हैं और ये जो ब्रश है ना आपस में इसी तरह से लड़ते रहते हैं। मेरे कहने का मतलब है फाइट नहीं करते हैं, मतलब टच होते रहते हैं एक दूसरे से, है ना। तो ये बहुत ही ज़्यादा गंदा लगता है। ये देखिए कैसे एक दूसरे से ये टच हो रहे हैं। तो इसके लिए बहुत ही बढ़िया एक तरीका दिखाती हूँ आपको। और इसके लिए हम यूज़ करेंगे यहाँ अपने यही ट्रांसपेरेंट ग्लव्स, जिसे कुछ लोग पॉलीथीन ग्लव्स भी बोलते हैं। अब हम क्या करेंगे, अपने सारे ब्रश इसके अंदर डाल देंगे। तो देखिए पांच जो ब्रश हैं इस तरह से बहुत ही ईजिली इसके अंदर आ जाएंगे। और इसी तरह अगर आप दस लोग भी जाते हैं ना तो दस जनों के ब्रश आराम से इसमें आ जाएंगे। हम क्या करेंगे, इसे फोल्ड कर लेंगे। तो देखिए पांच तो इसमें आ गए। अब दूसरे हाथ का जो ग्लव्स है उसे भी यूज़ कर लीजिए, पांच उसमें रख लीजिए अगर ज़्यादा लोग हैं तो। ये देखिए कितने आराम से ये फोल्ड हो गए हैं। आप चाहें तो नीचे रबड़ बैंड भी लगा सकते हैं। और अब उठा के आप इसको अपने बैग में डाल लीजिए और ये आपस में बिल्कुल भी टच नहीं होंगे। I hope ये हैक भी आपको पसंद आया हो। तो चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट हैक की ओर। तो देखिए फेंकने तो हम इसे वैसे ही वाले हैं, तो क्यों ना हम इसकी ये जो फिंगर है इन्हें कट कर लें। तो ये देखिए मैं इसको कट कर रही हूँ और इसका बहुत ही बढ़िया एक जुगाड़ है, वो भी आपके साथ शेयर करती हूँ।
तो अभी मैं इसको दो ही तरफ से कट कर रही हूँ, मतलब दो उंगलियाँ इसकी मैंने काट ली हैं, इसको हटा देती हूँ। तो चलिए दिखाती हूँ कि कैसे यूज़ करना है। आपने देखा होगा कि कभी हम सफ़र पर जाते हैं तो हमें थोड़ी-थोड़ी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, या एक या दो दिन के लिए कहीं हम जा रहे हैं तो पूरा का पूरा ये देखिए जो मेरे पास क्रीम है इसको लेके जाना पड़ता है, या फिर शैम्पू का पूरा बॉटल लेके जाना पड़ता है, है ना। तो शैम्पू के तो पाउच मिलते हैं, लेकिन काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो पाउच में नहीं आती। तो देखिए मैंने यहाँ पे क्रीम ली है, तो इसको मैं क्या करूँगी, इसके अंदर डाल दूँगी। कभी-कभी कुछ ऐसे ट्यूब होते हैं जो हम अपने यूज़ में लेते हैं, जैसे कमर दर्द के लिए या फिर शरीर की किसी भी प्रॉब्लम के लिए, तो उसके छोटे-छोटे पाउच नहीं आते हैं। तो इस तरह से आप क्या करिए, इसके अंदर डाल के रख लीजिए। और चलिए फटाफट हम इसे लॉक भी कर लेते हैं। तो यहाँ एक मैंने कैंडल जला रखी है और ये देखिए इसको मैंने लॉक कर दिया है। अब ये जो हमने यहाँ पे क्रीम भरा है ना, ये बिल्कुल भी लीक नहीं होगा, अच्छे से ये सील हो गया है। ये देखिए दूसरी साइड मैंने इसको निकाल दिया है और आप देख सकते हैं ये बिल्कुल भी लीक नहीं हो रही है। तो इसी तरह से आप कोई भी ट्यूब वगैरह लेके जाना चाहते हैं या शैम्पू लेके जाना चाहते हैं, एक या दो दिन के लिए कहीं जा रहे हैं, तो इजीली इसमें डालकर ले जा सकते हैं। तो हुआ ना ये बहुत ही ज़्यादा काम का है। तो चलिए बढ़ते हैं अपने अगले हैक की ओर। तो देखिए इस तरह के बॉटल जो सिरप के होते हैं वो तो हम लेके जाते ही हैं अपने पर्स वगैरह में डाल के, लेकिन कभी-कभी ये लीक हो जाते हैं और सारा हमारा जो पर्स है उसे बर्बाद कर देते हैं। जितना भी सामान रखा होता है वो भी सब भींग जाता है। तो वैसे ये नहीं खोलते, लेकिन जब हम पर्स में डालते हैं ना तो ये पक्का ही खोलते हैं। तो इसी के लिए एक सबसे बढ़िया हैक देखिए, ये देखिए इस तरह से मैंने जो फिंगर कट किया था ना ये वही है। अब हम इस बॉटल को अच्छे से इसको पहना देंगे। तो ये देखिए कितने प्यार से इसने इसको पहन लिया है और इस तरह से ढक्कन को कर दीजिए बंद। और ये सिरप आप कैसे भी अपने बैग के अंदर लुढ़का दीजिए, टेढ़ा डाल दीजिए, मेढ़ा डाल दीजिए, ठीक है, खड़ा डाल दीजिए या फिर उल्टा डाल दीजिए, ये बिल्कुल भी लीक नहीं होने वाला है। तो है ना ये बहुत ही यूज़फुल है। तो ऐसे ही vardan pakwan आपके लिए अच्छे अच्छे टिप्स लेके आता है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और साथ ही बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लो। जाइएगा मत, अभी और भी हैक बाकी हैं। और इसी फिंगर को हम यूज़ एक और तरीके से करेंगे। तो देखिए ये मेरे पास ब्रश पड़ा है, ये जो इसकी फिंगर को कट करके रखा है ना, इसका एक और यूज़ दिखाती हूँ। तो इस तरह से इसकी फिर फिंगर को कट कर लीजिए आप और इस ब्रश को डाल देंगे हम इसके अंदर। ये देखिए बहुत ही अच्छे से ये पैक हो गया है। इसको आप अपने पर्स के अंदर डाल लीजिए। आपने देखा होगा पर्स के अंदर डालने में बहुत सारे रेसे वगैरह होते हैं ना जो ब्रश के ऊपर चिपक जाते हैं, तो वो बिल्कुल भी नहीं चिपकेंगे। अब अकेले कहीं जा रहे हैं तो पूरा ग्लव्स थोड़े लेके जाएंगे, तो इस तरह से आप इसकी फिंगर का यूज़ कर सकते हैं। I hope ये हैक भी आपको पसंद आया हो। तो चलिए बढ़ते हैं अपने अगले हैक की ओर। कई बार सफ़र में हमें काफ़ी सारा मेकअप लेके जाना पड़ता है, ठीक है, तो उसके लिए भी ये बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। आप इसके अंदर आईलाइनर, ठीक है, नेल पेंट, ब्रश और बहुत सारी चीज़ें होती हैं मेकअप की, है ना, तो सारी चीज़ लेके जा सकते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे अपनी सारी मेकअप की चीज़ें जो हैं, जो भी मैं यूज़ करती हूँ, वो सारी चीज़ें इसके अंदर रख ली हैं और थोड़े से यहाँ पे रबड़ बैंड भी मैं इसके अंदर डाल दूँगी।
और ये आपको ना किसी भी पर्स में डाल लीजिए, इकट्ठा एक जगह भी मिल जाएंगी। साथ ही अगर धोखे से कुछ लीक भी हो जाता है, जैसे कभी-कभी काजल निकल जाता है या फिर कभी-कभी क्रीम वगैरह कुछ भी लीक हो सकती है, तो क्या है इससे आपका पर्स ख़राब नहीं होगा और ये कैरी करने में भी बहुत ही ज़्यादा हल्का रहता है। ये देखिए कोई वज़न नहीं है इसके अंदर। I hope ये हैक भी आपको पसंद आया हो। अगले हैक में हम बात करेंगे अपने हाथों के बारे में। जब भी हम कभी बहुत सारे कपड़े धुलते हैं या बर्तन धुलते हैं या काफ़ी सारे ऐसे लोग होते हैं जिनके हाथ इस तरह से ना रूखे रूखे से रहते ही रहते हैं, ठीक है। तो क्या कीजिए, सबसे पहले आप ले लीजिए थोड़ी सी वैसलीन और अच्छे से अपने हाथों पे इसको मल लीजिए। और इसके बाद आपको क्या करना है, ये जो ग्लव्स हैं इनको पहनकर सो जाइए आप रात में। ऐसा आपको तीन या चार रात करना पड़ेगा और आप देखेंगे आपके हाथों की जितनी भी खुश्की है वो दूर हो जाएगी और आपके हाथ पहले की जैसे सॉफ्ट हो जाएंगे। I hope ये हैक भी आपको पसंद आया हो। तो चलिए बढ़ते हैं अपने अगले हैक की ओर। कई बार बच्चे जब एग्ज़ाम देने के लिए जाते हैं तो पूरा पेंसिल बॉक्स, पेन बॉक्स उन्हें लेके जाना पड़ता है, पर इस ग्लव्स के अंदर बहुत ही इजीली आप अपने पेन ले जा सकते हैं, पेंसिल ले जा सकते हैं, इरेजर, शॉर्पनर और स्केल वगैरह ले जा सकते हैं। तो देखिए मैं यहाँ पे सारे जो पेन है इसको इसके अंदर डाल दूंगी। इसके दो फ़ायदे होते हैं, एक तो इसमें वजन बिल्कुल भी नहीं होता, आराम से आप इस तरह से डाल कर और फोल्ड करके अपने पॉकेट में डाल सकते हैं। और बाई चांस कोई भी पेन लीक हो जाता है तो इससे आपके कपड़े भी ख़राब नहीं होंगे। और जब आप इसे पॉकेट में डालेंगे तो इधर उधर गिरेंगे भी नहीं। तो देखिए इस तरह से मैंने इसको फिट कर दिया है। तो आपने देखा कितने आराम से ये सारी चीज़ें इसके अंदर आ गई हैं। तो अगली बार एग्ज़ाम देने के लिए अगर आप जाएं या फिर आप अपने स्कूल बैग में भी इस तरह से इसको रख सकते हैं, तब एक बार आप इस हैक को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। I hope ये हैक भी आपको पसंद आया हो। तो देखिए हमारा काम हर चीज़ से चल जाता है, लेकिन हमारा जो फ़ोन है, इसके चार्जर हैं, इसके बगैर हमारा कोई भी काम नहीं चलता, क्योंकि आजकल सबको मोबाइल चार्जर तो चाहिए ही चाहिए। तो आप इस तरह से इसको इसके अंदर फिट करके रख सकते हैं और कहीं भी आप इसको डाल सकते हैं, अपने कैरी बैग के अंदर डाल सकते हैं। इससे क्या होगा, ये खोएंगे नहीं। और कहीं अगर आप इसे सफ़र पे ले जा रहे हैं तो फिर क्या कहने, यहाँ पे अच्छे से आप कोई भी रबड़ बैंड वगैरह लगा लीजिए और इसको फोल्ड करके अपने बैग के अंदर डाल लीजिए और ये सुरक्षित एकदम आपके बैग के अंदर पड़े रहेंगे। तो I hope ये हैक भी आपको पसंद आया हो। तो चलिए देखते हैं अपना अगला हैक। तो जिस तरह से हमने इस ग्लव्स का काफ़ी सारे यूज़ किए हैं, इसी तरह से और भी बहुत सारी चीज़ें आप इसके अंदर ले जा सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे एक नाइफ़ रखा है, एक नेल कटर रखा है और बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो मुझे लगता है कि मुझे रास्ते में ज़रूरत पड़ेंगी या फिर कहीं जा रही हूँ तो ज़रूरत पड़ सकती हैं, वो भी मैं इसके अंदर डाल के दिखा रही हूँ आपको, ठीक है, कि इस तरह से आप ले जा सकते हैं। तो ये देखिए सारी चीज़ों को मैंने इसके अंदर रख दिया है और आप इसको आराम से फोल्ड कीजिए और कहीं भी डाल के ले जाइए। तो हुआ ना ये बहुत ही काम का है, तो अगली बार इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो उम्मीद करती हूँ कि आज के जितने भी हैक मैंने आपके साथ शेयर किए हैं आपको बहुत पसंद आए होंगे। तो इस तरह के यूज़फुल टिप्स एंड ट्रिक्स सबसे पहले YouTube पर देखने के लिए जुड़े रहिए आपके अपने चैनल vardan pakwan से, सबसे सीधा सबसे सरल।